Hello friends, welcome to my channel shweta's kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और बहुत ही जल्दी बनने वाला सैंडविच, और जल्दी बनने के साथ साथ ये टेस्टी भी होता है उतना ही और हेल्दी भी होता है। इसे आप ब्राउन ब्रेड से भी बना सकते हैं या फिर वाइट ब्रेड से, जो भी आपको पसंद हो। बनाना जितना आसान है खाने में उतना ही टेस्टी है, तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ऐसे ही easy delicious and quick recipe के लिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please like, subscribe and hit the bell icon for new recipe and comment करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। और अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा। और ये सैंडविच की रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगा। ये आप बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं। कभी-कभी, हमेशा तो सैंडविच हम नहीं प्रेफर करते हैं बच्चों को देना, बट कभी-कभी आप ये दे सकते हैं। इसमें बहुत सारा वेजी मैंने यूज़ किया है। तो इसके लिए मैंने capsicum, carrot, onion finely chopped कर लिया है, फिर पनीर ग्रेट कर लिया है और चीज़ क्यूब लिया है ग्रेट करके। आपको जितना सैंडविच बनाना उसके अकॉर्डिंग वेजिटेबल एंड पनीर ले सकते हैं। सब्जी में आप कुछ और भी ऐड कर सकते हैं या फिर कुछ स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें हम चिली फ्लेक्स डालेंगे हाफ टी स्पून। फिर जो भी वेजिटेबल हमने कट किया है उसको प्लीज़ आप फाइनली चॉप ही कीजिए, तभी ये खाने में अच्छा लगेगा। आप इसमें कॉर्न भी ऐड कर सकते हैं, बीन्स भी डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो वो डाल सकते हैं और नहीं पसंद हो वो स्किप कर सकते हैं। लेकिन बच्चों को खिलाना है तो ये सारी सब्जियां आप बारीक करके इसमें डालिए, उन्हें ज़रूर पसंद आएगा। अब इसमें नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और येनो डालेंगे half teaspoon, one four teaspoon pepper, mayonnaise जो भी आपके पास हो फ्लेवर वाला या फिर ऐसे नॉर्मल वाला वन टीस्पून। ये पिज़्ज़ा पास्ता सॉस जो आता है वो है वन टीस्पून। आप इसके जगह पे टोमेटो केचप भी यूज कर सकते हैं इसमें। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। बहुत सारा चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास मेयोनीज़ नहीं है तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। उसके जगह पे बस आप टोमेटो केचप डालिए, उससे भी इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, जो कि बच्चों को बहुत पसंद आता है। तो आप इस तरह से उनको बना कर दीजिए, ज़रूर पसंद आने वाला है उनको ये। अब ये मिक्स हो गया अच्छी तरह से। अब ब्रेड लेंगे हम, सैंडविच ब्रेड। मैंने वाइट वाला लिया है, आप ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। इस पर ग्रीन चटनी लगाएंगे। अगर आपके बच्चे को पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं या फिर इसके जगह पे केचप भी यूज कर सकते हैं। अच्छी तरह से लगाने के बाद फिर जो मिक्सचर हमने बनाया है पनीर और वेजिटेबल का, उसको डालेंगे।
बहुत ही अच्छी मात्रा में डालना है ताकि खाने पे एक एक बाइट में इसका टेस्ट आए। ये खाने में ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। पनीर और चीज़ सॉफ्ट लगता है और जो हमने वेजिटेबल कट किया है ना वो हल्का सा क्रंची लगता है तो उसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो आप मिक्सचर को थोड़ी अच्छी मात्रा में डालें इसमें। अच्छी तरह से प्रेस कर देंगे ताकि निकले नहीं। उसके बाद दूसरा ब्रेड रखेंगे इसके ऊपर। अब इसके ऊपर हम बटर लगा देंगे, हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि ये डालने, तवा पे जब हम सेकेंगे ना इसको तो वो निकले नहीं। बटर को ऐसे स्प्रेड कर देंगे, हल्का सा बहुत ज़्यादा बटर लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप बड़ों के लिए बना रहे हैं, अगर बटर खाना पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब तवा को गर्म करेंगे और फ्लेम को मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पर सैंडविच को अच्छी तरह से टोस्ट करेंगे जिससे कि ये बाहर से क्रिस्पी हो और जले नहीं। दूसरी तरफ़ भी हम बटर लगा देते हैं। ये सैंडविच बनाने का बहुत ही हेल्दी तरीका है, आप इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और टेस्टी तो बहुत ही ज़्यादा लगता है, ऐसा नहीं है कि हेल्दी है तो टेस्टी नहीं लगेगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अब ये हो गया है क्रिस्पी दोनों तरफ से। अब फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं और इसको गर्मा गर्म केचप के साथ, चटनी के साथ या फिर चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बड़ों के लिए कर रहे हैं तो, और बच्चे तो केचप के साथ ही खाना पसंद करते हैं। देखिए अब मैं कट करके दिखाती हूँ इसका फीलिंग कितना, क्योंकि इसका फीलिंग जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, उसी की वजह से ये सैंडविच ज़्यादा टेस्टी लगता है। देखने में जितना डिलीशियस लग रहा है, खाने में भी उतना ही टेस्टी था। तो आप एक बार इस तरह से बनाकर अपने बच्चों को दीजिए, वो वेजिटेबल बहुत ही आसानी से खा लेंगे इस तरीके से। और पनीर में कितना प्रोटीन मिलता है सबको पता है, ग्रीन वेजिटेबल कितना इंपॉर्टेंट है बच्चों के लिए। बड़े तो खा लेते हैं बट बच्चे बहुत नखरा करते हैं खाने में, तो इस तरह से आप उनको दे सकते हैं। इस मिक्सचर से आप पराठा भी बना सकते हैं, वो भी बहुत हेल्दी होता है।
तो ऐसे ही इजी delicious and.
Quick recipe के लिए please like, subscribe and hit the bell icon for new recipe and comment करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। और अगर पसंद आए तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.